आप सभी लोग अपने अपने राज्यों में दो पद सुनते भी होंगे और देखते भी होंगे एक आप देखने ही कि राज्यपाल होता है और दूसरा मुख मंत्री होता है और ऐसा नहीं कि अभी वर्तमान सरकार में ऐसा हो रहा है या वर्तमान समय में ऐसा हो है इससे पहली भी इस तरह की घटनाएं होती रहती थी कि कैंदर में जिसकी भी सत्ता होती थी और राज्य में किसी और पाइटी की सत्ता है तो राज्यपाल और मुख मंत्री के बीच तनाओ टकराओ बना रहता था अभी जैसे आप लोग देख लीजे पंजाब में उसके बाद तमिलाडू चले जाईए, केरल चले जाईए, आंध्विदेश चले जाईए आप लोग 36 गर देख लीजे, राजिस्थान देख लीजे पशे मंगाल देख लीजे, या आप लोग दिल्ली में देख लीजे यहां कि दिली में उपराज़पाल और मुखमंत्री की बीच टकराव आपको देखने को मिल रहा है सक्तियों को लेकर और मुखमंत्री ये आरोप लगा रहे हैं कि इनके कारण राज़पालों के कारण लोकतंत खत्रे में लोकतंत की जड़ कमजोर हो रही है ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि मुखमंत्री चुना हुआ होता है और उसे हर पांस साल में जनता की बीच जाना होता है बोट बागने के लिए लेकिन राज़पाल की नियुकती होती है और राज़पाल अकसर ये देखा जाता है कि केंदर में जिसकी सरतकार रहती है न उसी के हिसाब से काम करता है और आप लोग देख लिएजे करनाटक में करनाटक के जो राजजपाल है वो एक समय आप देखे केंदरी मंत्री थे भालती जनता पार्टी के नेता है अब आप देखे करनाटक में सरकार बदल चुकी है कॉंग्रेस की सरकार आ चुकी है और राजजपाल किसके है बीजेपी के है तो दोनों में ओहां भी टक्राओ देखने को मिलेगा तो आज हम लोग राजपाल के पलत के बारे में एक सामान जानकारी देखेंगे सम्मिधानिक प्राओधान क्या कहता है और आप देखते हैं कि सुप्रिंग कोट में भी कई बारे मामला जा चुका है तो उस मामले के बारे में भी हम लोग बात करेंगे और इनकी राजपाल की स अनुचिद 153 को अगर आप लोग पड़ेंगे, इसके तहट पितेग राज्य के लिए एक राज्यपाल का प्रावधान किया गया है, एक बेकती को दो या दो से अदिक राज्यों के राज्यों के राज्यपाल के रूम में भी निव्ट किया जा सकता है. ये अनुचेद 153 आपको याद रखना है राज़पाल को राष्टपती द्वारा अपने हस्ताक्षर और मोहरण सहित अधीपत्र द्वारा निव्प किया जाता है वह राष्टपती की पिस्याद परियंद पद्धारन करता है ये कौन करता है अनुचेद 155 और 56 करता है एक बार आप लोगों को ये सभी आर्टीकल बता देता हूँ अगर अनुचेद 153 को आप लोग पढ़ेंगे तो ये राज़ों की राज़पाल से संबन देते है अनुचेद 155 में राज़पाल की निवक्ती की बात की गिए अनुचेद 155 में राज़पाल की पत के लिए सरतें क्या हूने चीए उसकी बात की गिए अनुचेद 169 में राज़पाल द्वारा सपत या पितिक ज्यान की बात की गिए अनुचेद 166 में राज़पाल की कृत्तों का निर्भान की बात की गिए अनुछे 161 में चमह आदी की और कुछ मामलों में दन्डादेश की नीलंबन और परिहार या लगू करन की राजपाल की सक्ती की बात की गिए ए यह क्या होता है कई बार आप देखे हैं कि अनुच्छेदों से भी कुश्चन पूह लिये जाते हैं और आप देखते हैं कि राष्टपती किसकी सलाय पर काम करता है मंत्री परशत की आज आप लोगों को धारन देकर बताता हूँ आपको लगता है कि अगर आप देखे पिधान मंत्री साहब या पिधान मंत्री साहब की मंदल किसी नाम को सुझाए कि उत्तरपिदेश का गवर्णर यानि की राजपाल इस बैक्ति को बनाना है तो क्या राश्टपती साहब मना खर पाएंगे क्योंकि राश्टपती को किसने मनाया है द्रोपदी मूर्मों को राश्टपती किसने मनाया है बीजेपी ने तो आट डारेक्टर कहिए चाहे ना करिए लेकिन इन डारेक्ट आप देखेंगे कि सत्ता पक्ष के पिरभाव में ही काम किया जाता है ठीक है और अनुछेद 161 में कहा गया है कि राजपाल के प मात्पती के पास इतनी मात्सक्तिया है कि वो अपने से एक कह सकता है कि कौन सा खाना कहना है कौन से कपड़े पहनना है ना मात्की सक्तिया है उसके पास उसे दिखावा एक तरह से दिखा दिया गया है कि इसके पास सक्तिया है ठीक है सरवोच नयाले द्वारा यह नेड़े की जाती है और सरकार की सला राज फिर्मुक राजपाल पर बाद्यकारी होगी क्योंकि आप देखते हैं कि मुख सक्तिया तो राज सरकार के पास होती है वही करता धरता होता है वही आप देखते हैं कि हिसाब देता है जनता की पिती जाता है जनता की बीच जाता है कुछ इसक में यह कहा गया है। बेवेकाधीन सक्तियों में अगर आप देखें तो राजविधान सभा में किसी भी दल का इसपष्ट बहुमत ना होने पर मुखमंत्री की नियुक्ति है। आसा हो से और अक्सर यह देखा जाता है कि पहले सबसे बड़ी पार्टी के नेता को सरकार बनाने के लिए नियुक्ता दिया जाता है। 156 में जो राजविधान सासन की बात करता है ना उसी की बात हो रही है। तो ये तीन विवेकादियन सक्ति आपको याद रखना है। अनुचेद 200 क्या गहता है? भारती समिधान का अनुचेद 200 किसी राजविकी बिधानसबा द्वारा पारित बिधियक को सहमती के लिए राजविपाल की समख्चे पिस्तुत करने की पिक्रिया को रेखांकित करता है। जो या तो सहमती दे सकता है या सहमती को रोक सकता है या राशविपाल की विचार के लिए विधियक को आरक्षित कर सकता है। नियालये ने अनुछेद 200 और 201 की समय सीमा की अन्फस्तिती से यह निस्करस निकाला कि निर्माताओं का एरादा राजविपाल की सहमती की पितिक्चा करने वाले बिलों के समाब्थ होने का जोकिम नहीं था। अनुछेद 200 का दूसरा पिरावधान क्या कहता है दूसरा पिरावधान राज्जपाल को किसी विद्यक को राश्टपती को संदर्भीत करने का बिवेक अधिकार देता है यदी वह मानता है कि इसके पारित होने से उच्छ न्यालय की सक्तियों का उलगन होगा तो राश्टप पिक्रिया अनुछे 201 में उल्लिखित की गई है। राश्पती के पास बेज सकता है। राश्पती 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 के पास करने का निर्देश भी दे सकता है। राश्पती राश्पती के पास करने के पास करने का निर्देश भी दे सकता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। बारत में बिधेयकों पर राश्पाल द्वारा अनुमती रोके जाने के अगर उधारन देखें तो अपरेल 2020 में आपने देखा होगा चट्रीस गर की राश्पाल ने 2019 में राश्पती राश्पती से अग्रे किया गया था कि सदर में लाए गए बिधेयकों पर राश्पाल की सहमती के लिए एक समय सीमा निर्धारीत की जाए। और तमिलाणू के राश्पाल ने राश्पाल ने राश्पी पातता सहफ प्रवेस परिक्चा नेटक से छूट वाले विधेयक को काफी बिलामे के बाद राश्पती को भेजा था। फरवरी 2023 में केरल में राश्पाल द्वारा लोकाईग संसोधन विधेयक और केरल विष्विध्याले संसोधन विधेयक को स्वेकिती नहीं देने की सार्विन क्रूक से की गई घोशना की बज़े से अजीब इस्तिती उत्पन हो गई थी। और राश्पाल ने इन विधेयकों की सम्मिधानेक बैदेता पर आपती जयताई थी। और एक बात मल होना चाहिए। ये तो कुछ ही उधारन है। हर राज में आप देखें जो केंदरे में जिसकी सरकार उसके खिलाप होगा। हर राज में आप देखते हैं कि इस तरह की परेसानी देखने को मिलेगी। बिध्यकों पर अनुमती देने, अनुमती, रोकने की राजपाली की सक्ती के संद्मन्द में सर्वोच नियाले का पक्छ और आयों की सिफारिश क्या है, ये भी देख लिजे, सर्वोच नियाले यानिकी सुप्रेंग कोड की बात हो रही है, एक सम्मिधानिक संस्ता है, सम्मि बिधान मंदल में वो रहता है कोई पिस्ता, तो उसे विध्यक कहते हैं, जैसे ही विधान मंदल से पास होता है, और आप देखते हैं कि राजपाल की सहमती मिलती है, वो कानून बन जाता है, सर्वोच नियाले का पक्छ क्या है, नबाब, नबाम, रीविया और बामंग, फ प्याले ने ये भी रेखांकित किया कि अनुछेद 162 को, अनुछेद 161 के साथ पढ़ा जाना चाहिए, यह सुझाओ देती हुए कि केबल ऐसे मामलों जो इस पर रूप से राजपाल को स्वायत्ता से कार करने की अनुमती देते हैं, नियाएक चरोंती के दाएरे से बाहर ह और इसलिए अनुछेद काल ही तुव विध्यक पर सेहमती रोकना आसमिधानिक है, और इस समंद में राजपाल की कारवाही या निस्किरिटा नियाएक समीक्षा की अधीन हो सकती है एक आप देखते हैं कि पुंची आयोग 2010 में आया हुआ था, इस आयोग ने आप देखते हैं कि सुझाओ दिया कि एक ऐसी समय सीमा का नियधारन किया जायना चाहिए, जिसके भीतर राजपाल विध्यक के समंद में सहमती जताने या फिर इसे राशपती के विचाराद आरक राजपाल को नेडल लेना चाहिए, कि विध्यक को अनमती देना है या फिर इसे राशपती के लिए विचार के लिए आरक्षित करना है। और आप देखते हैं किस तरह से राजपाल और केंद सरकार जो सप्ता में रहती है, वो राजपाल का दुरूपयोग भी करती है। आते हैं और काफी मात्पूर्ण भी रहते हैं टॉपिक